देखिए क्वेश्चन है, क्या क्वेश्चन है? A circle touches the x-axis and also touches another circle with center at 0, 3 and radius 2, then the locus of the center of the first circle. Question समझिए क्या क्वेश्चन है। A circle touches the x-axis and also touches another circle with center 0, 3 and radius 2, then the locus of the center of first circle. अक्सर लोकस देख के हम कंफ्यूज होते हैं, पर आप थोड़ा सा ध्यान से समझेंगे तो समझ में आपको इजीली आएगा कि एक सर्कल है जो कि X-axis को टच कर रहा है, ये कर दिया। अच्छा, इसके अलावा एक और जगह पे टच कर रहा है जिसका centre and another circle जिसका centre जीरो थ्री है, राइट। यानी अब जीरो थ्री आपको पता चलता है कि वाई एक्सिस पर है, इस तरह का एक सर्कल और है, सपोज जीरो थ्री जिसका centre है, ठीक, ये वाई एक्सिस हो गया, ये X-axis हो गया, समझना ध्यान से। अब जो सर्कल X-axis को टच करता है, अगर मैं बोलूं इसका centre एच के है तो आपको पता है इसका radius के होता है। यानी अगर मैं इन टर्म ऑफ centre की बात करूं तो इसका centre होगा एच कॉमा के और radius होगा के, ये के होगा, और इसका radius दिया है ऑलरेडी टू। अब सर्कल टचिंग वाली कंडीशन आएगी, यानी आप बोलोगे सर्कल टचेस एक्सटर्नली की बात करें तो आप बोलते हो C one C two equal to R one plus R two, right. C one C two मतलब हो जाएगा under root H minus zero का स्क्वायर प्लस के माइनस थ्री का whole square equal to K plus of two. अब आप सोचिए कि जब आप इसकी स्क्वायरिंग करके सॉल्व करेंगे तो इसका के स्क्वायर इसके के स्क्वायर से कैंसिल हो जाएगा। अब इसका मतलब ये हुआ कि एच स्क्वायर का टर्म बचेगा, एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर दोनों नहीं बचेंगे। ऐसे केस में क्या आंसर होता है हमेशा? पैराबोला, राइट। इतने में ही आप आंसर दे दें। थोड़ा लॉजिकल तरीके से मैथ्स पढ़िए, उससे आपके मतलब आपका पढ़ने का तरीका ऐसा होना चाहिए कि आप कुछ नया सीख भी रहे हैं, कुछ नया गेन भी कर रहे हैं और लॉजिकली क्या-क्या चीज कर सकते हैं। तो देखिए क्या आ गया, अगर आप पूरा इसकी स्क्वायरिंग करते हैं तो आप लिखते हैं H square plus K minus three का whole square equal to K plus two का होल स्क्वायर। अब मैं सॉल्व करता h square plus K square minus six K plus nine equal to K square plus four K plus four, ये के स्क्वायर से के स्क्वायर कैंसिल, तो एच स्क्वायर इक्वल टू देखिए कितना आ गया, टेन के प्लस प्लस नहीं ये माइनस फाइव, या एच मतलब x, x square equal to ten Y minus five. This is equation of parabola. पर इतना सॉल्व करने से पहले भी आप लॉजिकल कंक्लूजन दे सकते थे।